So hello guys, welcome back to my channel. And आज हमारा ट्रेडिंग चैलेंज का DAY 57 और कैपिटल हमारे पास अप्रॉक्स 7500 के आसपास बच रही है। और मैंने यहाँ पे सबसे पहले निफ्टी का ट्रेड प्लान करा। सुबह जो इतनी अच्छी recovery I V shape one sided recovery आई, उसमें मैं एंट्री का मौका नहीं ले पाया। मतलब थोड़ा वही एग्जीक्यूशन में दिक्कत आ रही है, मतलब कॉन्फिडेंस नहीं है उस टाइम पे। एंड वन साइडेड इतना सही मूव आ गया, अगर उस टाइम पे एंट्री बनाई होती तो अच्छा खासा प्रॉफिट हो जाता हमको, बट वो इतने बड़े मूव के बाद मिस हो गया। एंड ये जो निफ्टी में मैंने कॉल लिया, ये मैंने फिब रिट्रेसमेंट के बेसिस पे लिया, मैंने फिब लगाया एंड 0.2 के बाद निफ्टी रिएक्शन ले रहा था, वहाँ पे अच्छी रिएक्शन मिली और ठीक ठाक कैंडल्स बन रही थी, तो उसके बेसिस पे मैंने ये वाला अपना ट्रेड प्लान करा। एंड इसमें अभी एक ही लॉट है और मैंने थोड़ा इसलिए एटीएम लिया है क्योंकि दो लॉट अगर मेरे को एवरेज वगैरह करना पड़े तो मैं कर पाऊँ। एंड अगर ये मेरे को थोड़ा सा नीचे मिलता है 136 के आसपास 2-3 पॉइंट, तो मैं इसको एवरेज भी कर लूँगा। एंड ये आप ट्रेड देख सकते हो, 15 मिनट्स पे निफ्टी ने हैमर बनाया था, तो उसके बाद साथ के साथ मैंने अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया। एंड स्टॉप लॉस इसमें ज़्यादा बड़ा नहीं आ रहा, मैक्स टू मैक्स 10 पॉइंट का ही स्टॉप लॉस बन रहा है ऑप्शन में, 130 के आसपास का स्टॉप लॉस बन रहा है। एंड अगर यहाँ से अपसाइड मूव आता है तो ईजिली निफ्टी हमको वन रेशो टू पॉइंट फाइव भी ईजिली मिल सकता है। एंड ये वाला ट्रेड 2-3 मिनट साइडवेज रहा। उसके बाद जैसे ही ये 135 के पास आया तो मैंने अपना एक लॉट और ऐड कर दिया एंड एवरेज हमारी 138 हो चुकी है। बट इंस्टेंटली 5 मिनट 10 मिनट के बाद ही ये हमारे स्टॉप लॉस के पास आ जाता है। एंड बहुत गंदा इसने फॉल दिया, इसलिए मैंने सोच रहा था बल्कि मैं कि स्टॉप लॉस लगा के रखूँ 130 का, बट वही एकदम से नीचे आया तो मैंने यहाँ पे अपना ऑर्डर लगा दिया 133 का। जैसे ही अब ये 133 के आसपास जाते हैं मेरे यहाँ पे सेल हो चुका है। एंड नियर अबाउट हमको ये वाले ट्रेड में लॉस हुआ है अप्रॉक्स 256 का, 250 का लॉस हो चुका है। 5 पॉइंट का स्टॉप लॉस लगा है हमारे इसमें दो लॉट के साथ। एंड आप देख सकते हो क्या ही मतलब वन साइडेड इतनी गंदी रेड कैंडल बनी है यहाँ पे, थोड़ा सा क्योंकि रीटेस्ट करने आता ही अगली कैंडल, तो इसलिए मैंने इंस्टेंटली सेल नहीं करा। आप देख सकते हो 127 से 133 5-6 पॉइंट का नहीं तो लॉस हो जाता। एंड उसके बाद गाइस मैं आपको अब दिखाता हूँ कि इसके बाद मैं बैंक निफ्टी का अपना ट्रेड ले रहा था जो मैंने प्लान करा। इसमें आप देख सकते हो मेरे साथ क्या क्या मतलब हरकतें हुई। और गाइस यहाँ पे मैंने वही सेम गलती करी, मतलब प्राइस लिमिट मैंने मतलब सोचा था कि मैं लगाना बंद कर दूंगा, बट वही मतलब 5-10 पॉइंट मतलब सस्ते मिलने के चक्कर में, क्योंकि एक ही लॉट है ना, तो या तो ये बंदा दो लॉट ले रहा है, इतने फंड्स हैं नहीं दो लॉट के लिए। एंड एट the and जब एक लॉट लेते तो बंदे को होते है कि 5-10 पॉइंट सस्ता मिले तो ही सही है, क्योंकि रीटेस्ट वगैरह का अगर आने करने आता भी है तो वही अगर सस्ता नहीं मिला होगा तो ऐसे लेके जा सकते हैं। एंड यहाँ पे आप देखो मतलब मैंने जैसे ऑर्डर लगाया तो सिर्फ 2-3 पॉइंट के चक्कर में मैं अपना ऊपर नीचे कर रहा था, एंड उसके चक्कर में ये सिर्फ 2-3 पॉइंट का गैप रह रहा था और ये भाग रहा था वहाँ से। एंड एट the end 5-10 minute bank Nifty ने कंसोलिडेट करा, और एंड में मैंने थ्री सेवेंटी का लगा रखा था और अगर आप देखोगे कि ये three seventy five, three seventy four approx आया एंड वहाँ से अब तीन सौ नब्बे हो चुके हैं। एंड उसके बाद साथ के साथ बड़ा मूव आ गया यहाँ पे, अप्रॉक्स चार सौ साठ का हाई लगा के आया ये। वही अगर थ्री सेवेंटी फाइव के आसपास एंटर कर लेता मैं, पहले थ्री सेवेंटी फाइव से तीन सौ सत्तर की लिमिट ना चेंज करता तो सही रहता। ऐसे मतलब पहले मैंने इवन थ्री एट्टी भी कर दिया था अपनी लिमिट थ्री सेवेंटी नाइन, तब तो एक दो पॉइंट से रहेगा अगर आप देखोगे वीडियो को थोड़ा स्लो करके। एंड एट the end अब मैंने यहाँ पे मार्केट प्राइस पे इसको बाय कर दिया जब ये थोड़ा सा नीचे आया दोबारा रीटेस्ट करने आया। एंड रेजिस्टेंस के पास ये बैंक निफ्टी अपना अच्छे से कंसोलिडेट कर रहा था, तो जैसे वही मैंने थोड़ी सी अर्ली एंट्री बना ली क्योंकि मेरे को लग रहा था कि अब अच्छा खासा मूव आ सकता है। बहुत टाइम रेजिस्टेंस के पास कंसोलिडेट करा इसने भी एंड निफ्टी ने भी। और यहाँ पे चार सौ दस के आसपास मैंने मार्केट प्राइस पे इसको बाय मार दिया। एक ही लॉट है इसमें मेरा, दो लॉट जितने तो हमारे पास पैसे भी नहीं बचे हैं। एंड ये वाला ट्रेड बहुत ज़्यादा टाइम चला मेरा, मतलब बहुत ज़्यादा बैंक निफ्टी ने अप डाउन अप डाउन करा इसमें। एंड यहाँ पे आप नीचे जो हैमर देख रहे हो ना, इस टाइम पे मैंने सोचा था कि मैं एंट्री कर लूँ, बट वही थोड़ा एग्जीक्यूशन में प्रॉब्लम आ रही है, मतलब जिस टाइम पे सही एंट्री करनी चाहिए मैं कर नहीं पा रहा। अगर उस टाइम पे करूँ, जैसे सुबह मैंने इतना बड़ा one sided up move miss कर दिया, मेन मतलब मार्केट एग्जीक्यूशन में दिक्कत आ रही है कि मेन सुबह सुबह तो मैं बिल्कुल भी ट्रेड लेता ही नहीं हूँ। आपने एक चीज़ नोटिस करी होगी, सुबह नौ बजे दस बजे मतलब रेयर टू रेयर में ट्रेड होता है, और उसी पे अब मैं वर्क करूँगा थोड़ा सा कि मैं सुबह सुबह ट्रेड ले पाऊँ, क्योंकि सुबह का मैं मेन जो रैली होती है वो मिस कर देता हूँ। एंड एट the end फिर एंड में यही फिब लगा के जब मार्केट क्योंकि ट्रैप करते हैं इस टाइम पे बारह बजे एक बजे दो बजे, उसके बाद मैं फिर अपना ट्रेड लेता हूँ। एंड यहाँ पे आप गाइस देखोगे अप्रॉक्स ये फोर सिक्सटी जाके आया, मतलब पचास पॉइंट के आसपास मिल रहे थे मेरे को, बट वही थोड़ा टारगेट इसमें मेरा बड़ा था क्योंकि ब्रेकआउट करा नहीं था इसने, ब्रेकआउट करने से पहले इसने ट्रैप कर दिया। एंड एट the end मेरे को लग रहा था कि ट्रैप हो सकते, इसलिए मैंने इस टाइम पे अपना स्टॉप लॉस लगाना सोचा। तो अगर ये दोबारा नीचे आया साथ के साथ मैंने अपना स्टॉप लॉस वगैरह ऐड कर दिया। अब देखोगे मतलब ये दो बार ऊपर गया, पहले एक बार चार सौ साठ का हाई लगा के आया, दूसरी बार फोर फिफ्टी का, बट वही दोनों बार इसने बस लिक्विडिटी ग्रैब करी वहाँ से, मतलब सेलर्स को अपने बायर्स को इनवाइट करा एंड उनके स्टॉप लॉस लेने के लिए लिक्विडिटी ली सारी और नीचे आ गया। एंड एट the end जब तीसरी बार नीचे आता है, तीसरी चौथी बार ये ब्रेकआउट फेल करता है, तो मैंने अपना स्टॉप लॉस लगाया तीन सौ अस्सी का, क्योंकि मेरे को लग रहा था कि भाई वन साइडेड या तो यहाँ से अप मूव आएगा, ये वन साइडेड फॉल आ सकता है। एंड स्टॉप लॉस लगाने के बाद अगले चार पाँच मिनट के बाद ही हमारा यहाँ पे स्टॉप लॉस हिट हो जाता है तीन सौ अस्सी का। और अप्रॉक्स ये वाले ट्रेड में तीस पॉइंट चले गए हमारे, फोर फिफ्टी का लॉस इसमें हो चुका है। इसमें ईजिली पचास पॉइंट मिल रहे थे, बट वही थोड़ा मेरा एक्सपेक्टेशन बड़ी सी, इसमें सौ पॉइंट ईजिली मिल सकते थे अगर ब्रेकआउट होता है। ये ब्रेकआउट मतलब सक्सेसफुल ही होता, बट वही ट्रैप हुआ। एंड मतलब मेनली आप गाइस एक चीज़ नोटिस करोगे फॉरेक्स मार्केट में भी एंड इंडियन मार्केट में भी मतलब सेम चीज़ें हो रही है। लिक्विडिटी ग्रैब करते हैं पहले, ये आप देख सकते हो, अभी मैं चार्ट दिखाता हूँ आपको। आप देख सकते हो एक भी कैंडल हमारे लेवल के ऊपर क्लोज नहीं हुई, बस लिक्विडिटी ग्रैब हुई। और वो लिक्विडिटी ग्रैब के टाइम पे इतना अच्छा खतरनाक मूव आया कि मेरा ऑप्शन पचास पॉइंट साठ पॉइंट बढ़ा एंड बंदों ने इतने महंगे में खरीदा एंड यहाँ पे उनके एस ले चुका है। और इसके बाद तो बल्कि और यहाँ पे मूव आया सेलिंग साइड। तो मैंने यहाँ पे अपने दो ट्रेड्स करके अप्रॉक्स सात सौ का लॉस हो चुका है हमारा, कैपिटल अब और कम हो चुकी है, थोड़ा देख के करना पड़ेगा। एंड मेन वही कि मार्केट एग्जीक्यूशन पे और सुबह सुबह कॉन्फिडेंस के साथ ट्रेड लेंगे, ट्राई करेंगे उसका। और आज का डे हम यहीं पे क्लोज कर रहे हैं सेवन हंड्रेड के लॉस के साथ। Thank you.